सरदार नरंदर सिंग कपूर्दी पुस्त कंतर चात दा लेख है मन दे मेले कई दर्या अजयी वी हुन दे हन के जे कड़ा पक्का हुवे तां भी दूझे किनारे नहीं पहुंचिया जा सकदा अजयी दर्या केवल डुबल नहीं हुन दे हन जिस किसे ने वी पमर्दी जूनी पोगी है कोदी पार नी पहुंचिया जड़े मुहबतां दे रापेंदी हन उनानु मन्जिल तला पेंदी है पर राग वाच जन्दे हन जड़ों मन वावरोले आंदी टोर टोर पवेता मनुख अपने कर दे भुए ते उद दस तक दे के पुछ दै इते कोण रहन दै कि ये मेरा कार है मैं कोण पाणी किद्रे वी होवे उस मुंदर ले तांग दै उमर कोई वी होवे मनुख प्यार ले विल्क दै प्यार दे लखांबुहे बारियां तेरा रस्ते हन प्यार आखर प्यार नू लब भी लेंदा है जड़ों एक करामात वापर दी है ता इकोविले कुछ गवाच जानते कुछ लब पैनदा तीबर ऐसास सुन दै करामात तांग केवल प्यार ही विखा सकते है प्यार दी अवस्था विच जो कुछ भी वापर दायो करामात ही ता हुन दी है प्यार आप एक करामात है जदों प्यार दी करामात वपर दी है ते सानू पर लग जन्दी हैं जदों पर खुल जन्द ता सारा असमान अपना हो जन्द है असी प्यार इसली कर दियां तांजो सानू जियों दी जाचा जावे ते जिऊंदे इसलियां ताजो सनु प्यार करन्दा सुच्च जाजावे दुख सुख दी सुझी वी प्यार दी रापैके ही मिल दी है प्यार दी अवस्था वी चसी सुख दुख दुख दुवी पुल जान दे है प्रेम दी अन होंद वे चसी दुख ही हुन दे है प्यार तूं उचेरी सुख दी कोई अवस्था नहीं प्यार जदों देन ते आउंदा है ते सब कुझ लुटादन दै पर जदों ये लेन ते आउंदा है ते कुझ वी बाकी नहीं छड़दा प्यार विच किसे वी परकार दी बैस संभव नहीं हुंदी ए एक दुजे नानों वद चड़के सैमत होन दी जदो जैद है प्यार किसे कनून नो नहीं मन दा प्यार विच काटवद दी चर्चा नहीं हुंदी जदों काटवद दी बैस रम्भ हो जाए ता पिछे कोडियां यादा ही रह जान दी है प्रेमी कहन दा है कि मैंनों समझन दा यतन नहीं कीता आ गया ते प्रेमी का कहन दी है कि मेरे प्यार दी कदर नहीं पई इसलिए कहन दे हन कि प्यार सारे वही खाते हैं ते लेखे जोख्यां तों मुक्त है प्यार अपने आपतों सिवाई किसी होर नू कोई हिसाब नहीं दिन्दा प्रेम नू अन्ना इसली किहा जान्दै क्योंके प्रेमी थे प्रेमी का अनू अपने प्यार वेच कोई नुक्स नजर नहीं आउदा जदू जीवन दी जमा तक्सीम विच केवल प्रेम ही बाकी बचे तो उस वेले तरती तो अनू अपने रिण तो मुक्त कर देगी अजए ये वस्था विच मनुक सब कुछ देन विच अनांद प्रापत कर दे ते बदले विच कुछ भी प्रापत करन दी मजबूरी तो मुक्त हो जान दे है। उस वेली हर रादी मन्जिल होने बड़ दे है। जिद्धर वेखिये उसती दहलीज दिस्ती है। जित्थे वेखिये उसती तस्वीर नजरों दी है। अज़ेग्या कडिया विच्छी मनुको जिन्दगी नू केंदे। जे इसतरा नहीं ता फिर ना सै। अपने आपनू जानन दे दो टांग है। अंदरों जानन दा टांग समधी है। बारों जानन दा टांग प्यार है। प्रेमी, योदा ते संत सारे समाज नू रद कर दे हैं। समाज वरुद बगावत कर दे हैं। इना सारें विच बेन साफियां तो मुक्त एक समाज सिर्जन दी सिदक वान तांग हुंदी है। प्यार सानू ओ स्वेव विश्वास दिन्दे हैं। जेड़ा अपणियां लड़यां आप लड़के हुंदा है। जेड़ा दुख तो डरता है। वो प्यार नहीं कर सकदा। क्योंकि ए डुब के उबरन दा, मारकेज योन दा, ते चुक के सिद्धे खड़े होन दा अमल है। एस युद्विच कोई क्रिशन किसी अर्जंदी सहायता नहीं कर सकदा। प्यार साड़े अन्बवनू डुंगाई ते विशालता देंदा। सानु डुंगियां सिखरांदे दिदार करवोंदै। ते अपना सिर सितार वांग निवा रखण। ते अपने रादेनों सूरज वांग उच्चा रखण दा साहस दिखोंदै। प्यारों खेतरा जिस विच असी वसन दे चाविच उजड जानदे है। असी शिकायत करन जानदे हैं पर तानुवाद करके मुड़ दे हैं। अखा अपनियां हुंदियां हन नीद पराई हो जानदी है। उस दे आउन्टे सूरज चड़ दै। उस दे जान्टे सूरज टाल जानदै। प्रेमी नुँ यू लगदै के जीता केवलो ही रहे हैं बाकी सारा संसारता ठेड़े ही खा रहे है। प्रेमी का केंदी है टिकता दो लेला है जित्थे चलेंगा चलांगी नाल तेरे। प्रेमी केंदा है जे तु ओना हुवे ता मैं रात जल्दी पादिया। अजकल सूरज भी मेरा कहा नहीं मुड़ता। प्रेमी लेखदा तेरे रूप दा चर्चा रुकेगा ताई मेरे प्यार दी गाल चलेगी। तु विछड़े आना कर। तु बस मिले आई कर। पर प्रेमी दी मंग दे बावजूद प्रेमी का कल दे फिकर विच अजनू टाल दी रेंदी है। हर सोनी सूरत कविता दा नजराना मंग दी है। होसन प्यार दे कविता इक ही अनुबव दे वकरे वकरे नाम है। प्रेम दी अवस्था विच हर व्यक्ती कवी हुंदा है। समाज प्यार दी वृद्ध हुन दी हन पर प्रेमी प्यार नू सत्कार योग बनों ले हर योग विचंदोलन कर दी हन जेडा व्यक्ती सानू बिना किसे स्वार्थ दे प्यारा लगी उसाड़ा प्यारा हो निबड़दा है सुन्दर रूप दी असली तस्वीर साड़े मन विच हुन दी है जिस्ते नाल मिलदी जुलदी सूरत असी बार लगदे फिर दिया सानू अप्णा प्रेमी संपूरन लगदे जे उदे रूप विच तब्दिली करने साड़े वस विच भी होवे ताँ भी असी कोई परिवर्तन सोच भी नी सकते मैं प्यार करां के ना एगल पुच्छन वळी नहीं हुन दी क्योंके एदा कोई उत्तर नहीं हुन दा पता ही नहीं लगदा कि कोई किमें मिलदे अक किमें चुक दी है सा किमें रुक दे गल के में चल दी है, नीद के में उठ दी है उसनू पलोण दे यतन वेच करा माते वपर दी है के उस दी सूरत पिगल के हर चीज वेच टल जन दी है ते हवा वेच कूल जन दी है प्यार वेच अक्सरे में वपर दे है जिमें कोई सुमुंदर खो के ले जावे ते जन्दा होया एक किष्टी दे जावे है हर इस्तिरी नू अपनी किसे न किसे गल्दा मान होंदा है प्यार दे रिष्टे विच इस्तिरी नू वदेरे मेनत करने बंदी है वदेरे कुर्बनी देनी बंदी है वदेरे विरलाप करना बंदा है मिलनी वडी थां दा फैसला करन विच ते प्यार दे परबंध विच इस्तरी दी योकता दा कोई हद बनना नहीं प्यार वास्तव विच इस्तरी दा खेततर है इस्तरी पुर्ष दे साथ नू कुदरत उत्षा दिन दी है अश्विरवा दिन दी है तियो नदे मेल दी परशंसा कर दी है प्यार विचो काम नहीं, सो गो काम विचो प्यार उपचिदा है जे कोई व्यक्ती काम तो मुक्त है, उसनों कोई वी चीज खेच नहीं पा सकती काम दी लालसा सरीर तक सी मत हुंदी है पर प्यार दी पॉड़ी चड़ के ए लाल सा रोहानी अन्बवत यां बुलंदियां चून दी है जो प्यार सौख्यां प्रापत हो जान्दा है उओ अनन्द नहीं दन्दा नाई डूंगा ते सदीवी हुन्दा है प्रेम मारग जिन्ना बिखडा ते लम्मा होई उन्नाओ वदेरे अनन्दा एक होन्दा है इस्तरी उते समाजिक बंदन ते रोका वदेरे हन इसे लिए उस्ताविहार वदेरे सूखम ते गुंजलदार है प्यार अपने प्रीतम दे मान ते स्रीर दी वावाउते निर्बर होन करके विसमादी अन्बव होने बढ़दा है हर प्रेमी दे मान वेचे प्रशन उठदे के मैं की करां के मेरा प्यारा मेरे नल प्रेन करे इस प्रशन विचों इ प्रेम लीला दा संकल्प जनम दा है प्रेम लीला दी एच्छा इस्तरी नू शिंगार करन ले प्रेर दी है इस्तरीयां वस्तरां ते गेणे अनल पुर्ष मना नू तरंगत कर दिया हन दर्जियां सराफां बजाजान ललारियां अद्दा रुषगार इस्तरीयां वलों पुर्षांदा ते आन खिचन दी लगातार लाल साउधे उस्रे होया नरवी शिंगार कर दे हन मोर दी उदार्म साडे सामने है पुर्ष शिंगारी नहीं कर दे चातरतावी विखोंदे हन शक्ती, अकल, ते तन दी नुमाईश लौंदे हन तोफे देना, कुमाणा, खोवाणा पुर्शवलनों अपनी शक्ती प्रक्टाउन दे विशव्यपी टंग तरीके हन सुलोणावी एक परकारदा तोफ है प्रेमियां दी बोती गल्बात आपसी उस्तत अते अपने दुखांदा ही विख्यान होंदी है हर व्यक्ती नुँ अपने किसे न किसे काट दा ऐसा सुन्दै उस्तत उस काट नुँ टक दी है दुख दा प्रगटावा दूजे दा साथ प्रापत करनली बेंती पत्तर हो निबढ़दा है इस्त्री दी वड़ी शक्तियों दे सुन्दर होंवेच नहीं उस्ते अपाउंच हों चेर नाल मिलन दे गैर हाजर होंवेच है अजय ये वस्था विच उपरी लगदी है हाजर होंदी वस्था विच वो इस्तर्ती दी इस्त्री लगदी है अदेख हाजर होंवेच नाल वो इक सदारन इस्त्री लगदी है व्या होंदी सुरत विच उदे गवाच जानदा डर जानदा रंद है ते पुर्ष उस्प्रती अवेसला हो जानते है। इसे वस्था विच पुर्ष केंदे है, मेरे नल तोखा होया है, ते इस्तरी केंदी है, मेरे प्यार दी कदर नहीं पई। जेडी चीज दे गवाच जान दा डर हुन दा है, उसे नूँ असी संबाल की रख दे है। प्यार वेचिक दूजे दे गवाच जान दा डर निरंतर बड़े आरेंदे है, इसे लेए प्रेमी व्याली तांग दे हैं। जो वस्त जां व्यक्ती साढ़ी पॉंच विचा जान दा है, वो क्रू पते कोजा होन लग पेंदे है। इवड़ी चिंतादी गाल्या के प्रेमी व्याली तांग दे हैं। सब मुश्किलां दे बावजूद प्रेमी परसन हुन दे हैं। प्रन्तु लोब वस अपनी परसनतानू सदीवी बनोल्ले उव्या कर दे हैं। प्रेमी नल व्या दे इच्छा प्यार नहीं, लोब है। व्या कर आणू परन्त रिष्टा प्रसपर शोशन दा होने बढ़दा है। अते प्रेमी वपारी बन जान्दी हैं। प्यार ते वपार विच कुझ वी सांजा नहीं। व्या कर नल प्रेमिया नू इक दूजे दे तन ता मिल जान्दी हैं। पर मन उपराम हो जान्दी हैं। ते मना विच ले वित्वद जान्दी है। प्रेमिया ले इक दूजे नल रैन नलों, इक दूजे दे सदके मरना सौखा हुन्दै। प्रेमी व्या करके प्यार नू तलाग दिन्दे हन। वक्त दे भीतन नाल तोर ते सोच दू में बदल जान्दी हन। पता नहीं लगदा कोदो संगीत विच्चो कीर ने सुनाई देन लगपेन्दी हन। जदों तक मनुखनों उसता साथ नहीं मिलदा। उसती पटकन नहीं मुख दी। साथ मिलन दियां ते प्यार पैन दियां संभाव नमां दिनों दिन सुन्गड रही हन। मेल मिला आप निरसंदे वद्रिया पर मिलनवाडी तसली लोप हुंदी जा रही है। जिनन्दा कोई जीवनु देश नहीं हुंदा, वो प्यार विच्वी जल्दी आक जान्दी है। सो प्रेम दियां बाल मौतां दी गिन्दी बद रही है। जी पर जाननाल हर रिष्टे विच कुडत ना जान्दी है। जे प्यार नू नव्याउन दे नित नमी यतन ना किते जान, ता रिष्टे दे पुराणी होननाल प्रस पर चुप लम्मी हुंदे जान्दी है। प्रेमी दुखी होनले कोई न कोई टांगला भी लेंदी है। ओ दूजी तेर्दी हर गलनू पडचोल दे, हर सैनत नू फ्रोल दे, हर गल दे गुजे अर्थ लग दे, इर्खाते नफरत दा कंडा कंडन दा, जिन्ना वदे रे यतन कर दी हैं, उन्ना वदे रे तस दा जान बंण जां बंदेज के सेवी परकारदा होवे, उस विच प्यार कुमला जान दा है। ठोसे होई रिष्टे सोख जां तरवास नहीं दिन्दे, इबोज बंजन्दे हैं, ते बोज के सेवी परकारदा होवे, उसे जल्दी तो जल्दी त्यागना चौंदे हैं, प्रेमी इक दुजे दे दिल दियां बुजदे हैं, जदों प्यार दा हो लारा उच्चा होवे, ता जान बड़ी छोटी जी विखाई देन लग पेंदे हैं, इसे लई प्रेमी अपनी जान वारंदी गल सब्तों पहला करते हैं, प्यार सदा पवित्तरता, संजम, सरलता, सच्चाई, मि प्यार नू डेगण मारंते तबा करनवाले ते जाँ भान, की प्रेमियानू विया करवाना हैं, जै सु बावक रूप विच विया होन दै, ता करवा लेनां चैँदै, पर विया दी जिद नहीं करने चैँदै, विया ता इउं करवानां चैँदै, जै जीवन दे यतारत द अम्मों सामनेक लोन दी समरथा होवे। सुमुचे रूप विच प्यार उत्ते व्यादा वोज नहीं पौना चाईदा। प्यार सानू स्याना ते कोमल बना दन्दा है। ये सने चुपते सब रूप जाऊंदा है। स्याने प्रेमी कदी खिज दे नहीं, वो दूजी तेर दा विकास नहीं रोक दे। उना विच बिना संग जा विखावे दे अपनी गल केन दी योगता उपजदी है। आदर दी पावना नल सब कुझ क्या जा सकता है। जेडा सडे प्यार दा अधिकारी हुंदा है, उस सडे प्रोसे ते विश्वास्तावी अधिकारी हुंदा है। इस्तरी प्रती सनमान ते सतकार दी पावना तो बिना, पुर्ष ना प्यार कर सकता है, ना ही उसता आचार शुद हो सकता है। जीवन दी अनिश्चितिता कारण ही असीकदू जिदे प्यार ले तांग दे हां, स्याना प्रेमी कदी खिजदा ने, तुफान वेची कुछ सुल जे होई मला वांग, उत तुफान दे लंग जान दी उडीक, ते आस विच रंदे, ते तुफान कारण उसनू समुंदर चंगा लगनों हाटने जन्दा, जेडे अपने सुबा आनुसार विचर दे हन, जेडे अपने आप उत्ते हास सक दे हन, जेडे उचे चते विशेश परतीत होंदे रोगां तो मुक्त होंदे हन, उनांदा प्यार सदीवी होंदा है, अपने कामनू टाल के प्यार करन वाले, ते करन वाले, डूंगे अन्बवांतो कोरे रैजांदी हन, नित मिलन दी तांग ते लाल साकारन, दोमी तेरां गल बात दी मिठास गुआ बैठ दिया हन, परे मिठास प्रेम पत्रा मिच मुड जाग पेंदी है, मनोहर थावां दी पिठ पुमी विच मिलनियां अमिट यादान जनम देंदी हन, जेडियांसानू पातचर दिया, तुन दांते स्याल दिया, उदास रातां विच जीवन दा साहस दिन दिया हन, प्यार विच रंगे चेरे जी आयानू ही एना जान दे हन, अल्विदा नहीं, सच्चा प्रेमियों है, जो ससी वांग पुन्नूनू लब प्यार मेनत सिदक ते सिरड तो बिना साड़े डूंगे ऐसासा विच नहीं उतर दा कचियां तंदाने टुट ही जाना हुंदे पर जीवन दा जदों कोई उच्चा टीच्चा मित लगे ता प्यार उच्चा ते साहस दा द्रया हो निबड़ दा है जे स्विच जान दे होई वी कि असी सोनी वांग डुब जाने असी रुक दे नहीं असी रुक सक दे ही नहीं दान्वाद सरदार नरंदर सिंक पूर्दी पुस्तक अंतरचाथ दा लेक सेहन शीलता बिलियानों स्यानें चुहे चंगे नहीं लग दे जदों भी समाज वेच कोई रसमरीत, फैशन जा विहार दा, कोई टांग तरीका बदल दै तान गिंत लोकां लेई ये तब दिली सैन करनी ओखी हो जान दी है केले दे छिलके तो तिलकन उते असी उसुते हसदेयां जिसनू असी आप डिगनां चौन दे सी किसे मंगते नू डेगन बारे तुसी कदे सोचया नहीं हुन्दा, सोव दे तिलकन उते तुसी हसदे भी नहीं जे अंदर अनांध होवे ता सी होरतरा हसदेयां, पर अंदर नफरत होवे ता साड़ा हासा होर किसमदा हुन्दा है क्रोधी तिया सैंट शील व्यक्ति अक सर्व देरे पाज पूजा पाठ कर दे हान। पती वलों ओवर टाइम लौन्दा इक कारन पतनी दा चगडालू होना वी हुन्दा है। कर रैन वाड़ियां पतनीयां नो अपने नाल हुईयां वदी कियां बारे सोचण दा वदेरे समामिलन कारन। उकम करन वाड़ियां इस्तृयां दे मुकाबले वदेरे उदास रहन दिया हन। अप परवान गीत या सैन शीलता दियान गिंत परता हन। हर किसी दे मन विच शिक्वे शिकायतां दी पेड जुड़ी हुई है। जिस कारण मन अशांत हन। मन ओदो तक शांत नहीं हो सकदा। जद तक तुसी अपने आपनाल एक सुर नहीं हुँदी। अपने आपनों एक सुर करन तो पहला जिनानाल तुसी वदीकियां कितियां हन। उना तो खिमा मंगने पाएगी। ते जिनाने तु अडेनल बेन साफियां कितियां हन। उनानों खिमा करना पाएगा। खिमा करके तुसी शांत नहीं होगी, सो गो तुसी सच्ची खिमा करो गई उदो जिदो तुसी शांत होगी, इस थिती वेची तुआडी सैन शीलता दाके राविशाल होगा, खिमा ते सैन शीलता इक दूजे नल बज़े हुए हैं, जिवें सज्जा पेर खबे पेर नल होया है यह कदी भी नहीं होया ते नाई कदी होवेगा कि तुसी सज्जा पैर लगातार दो वारी चल्या होवे तो अड़े अगले कदम दी द्रिड ता इस्तो पहले कदम दी मजबूती होते निर्बर कर दिया है सवीकारं दी बिर्ती वळा सेंशील व्यक्ति अपने ओदे जां रुत्बे दे आनुसार उचा उठता है जद के अंद्रों कब राया होया व्यक्ति अपने ओदे जां रुत्बे नहों सेंशीलता कारं अपनी पदर तक ठल्ले डेगलनते पामियों खुलोताँ उच्छा असलियत एंदी है कि उमीर हुन दी नहीं क्योंकि अमीरी उस अवस्थानु कहन दी हैं जदो दिमाग खुला होवे ते कमर तांग होवे पर हुंदाक सरूल्ट है एही कारण है कि जिनातो सानु सब्तो वद आसा हुन दी हैं उही सब्तो वद निराश कर दे हैं एवी वेख्या गया कि एक था रंदे रंदे अपने आनु वी सैन करना ओखा हो जान दे हैं अति वो बेगाने लगण लग पेंदी हैं जदों के किसे दूर दूराडी था जा किसे यात्रा दोरान बेगाने वी अपने लगण लग पेंदी हैं जिनानु बड़े उचेच करके जी कि आपने बढ़ोंदे हैं उना नाल ही नफरत हो जानें थियें तलाग ती जादाद इमकदमें, अजयी वर तारयां ना पर्मान हैं हर चगडे थी हर मकदमें वेच दो हंकार लड़ती हैं अपने हंकार तो बिना ना शी किसी दी मूर्ग्ताती हाच सकती है ना ही किसे नू नफरत कर सकते हैं। हंकार असेंट शीलता दा चंडा है। साढ़े कोड बीबे ठानेदार जा साव अफसर दा कोई संकल्प नहीं। चंगे काम करनवाले आनलों पैड़े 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 काम करनवाले आनलों विच देरी नहीं करदे। विच देरी नहीं करदे। संसार है ता बड़ा विशाल पर इस नुँ असी वेख दे अपनी समरथा दी सीमा विच्छा। शुकर है के रबने साडे नाल सला करके संसार नू नहीं सर जया। नहीं ता संसार बड़ा चोटा होना सी। शुकर है के रबने साडियां सारियां अर दासा नहीं मनिया। नहीं ता संसार दा नक्षाई होर हुन्दा। कई लोग दुख विच जान जोदों दुख उना दी सैन शक्ती तो बार हो जान दे अपने सिर्देवाल पुटन लग पेंदे हान। उप पुल जान दे हान के गंजे होन नाल दुख काट नहीं जान दा। सब गंजे होन दी नमी समस्या उपज पेंदी है। सनसार दे बड़े खून खराबयांते बरबादियां दी तैविच किसे ना किसे दिया सैन शीलता जांहंकार छुपया हुन दा है। सारे वादवी वादवी सैन शीलता दी काट वी चोप जदे हान। तुसी अपनी सैन शीलता दा के राज जिनना सीमत करी जाओगे, उन्ने युदेरे दुखी ते असंतुष ठुन्दे जाओगे। सैन शीलता दी काट कारण हत्यार रखन दी इच्छा जाग दी है, हत्यार विखा के ते वर्त के तुसी इन्नी नफरत पुजाल एंदियो के उस सुपरांत उस हत्यार अपनी सुरख्याली उमर पाच जुकना पेंदे है। सैन शीलता अजाद मंदीक स्थिती है, एक परकार दा अनुशासन है, अजादी उथी हुन्दी है जिते पाबंदियानों स्वै इच्छानल सविकार कीता जंद है, इसे करके कहन दे हैं कि अजादी ले कुझ पाबंदियान दा हुना लाजमी है। जानवर ते पंची प्रकिर्ती दे अनुशासन ते पबंदियानों खिडे मथे सैन कर दे हैं। कलपां दी सिखलाई वांग, सैंड शीलता ते या सैंड शीलता दोहां दी सिखलाई सानु कार ते स्कूल वेचों मिल दी है। हर व्यक्ती किसे नं किसे तरम, बरादरी, फिर के इलाके जादे श्वेच जनम लेंद है। इना सबनां दे गुण और गुण ते पक पात सुनू सुते सिदी प्रापत हो जान दी है। लगपक 15 सालां दी उमर तक सारे बुन्यादी संकल्प अते पक पात पक जान दी है। इस उमर तक मापे बच्चेयानु इसलिए वदेरे प्यार ते सुरख्या परदान कर दे हैं। ताके सारे बुन्यादी संकल्प ते पक पात उनादे मन विच डूंगे उतरचान। इस सुप्रांत किसी प्रकार्दी सिख्या उनादे बुन्यादी संकल्प अनु बदलन विच सफल नहीं हुंदी। मनुख बैमानीनु जाने बिना इमानदार नहीं हो सक्दा। रात तो बिना उसकोल दिन दा कोई संकल्प नहीं हुन्दा जे कुझ लोक अमीर ना होनता गरीबानू अपनी गरीबी गरीबी परतीत नहीं होएगी इमें सैन्शील्ता ते विरोधता दे दोमी संकल्प सानू बणे बणाई विर्से विची मिल जान्दे हैं बच्पण वीची तर्म साड़े मान ते दिल विच पीडी डा के बैज़न्दा है असैन्शील्ता दा परमुक स्रोत्ते अदार तर्म है तारमिक व्यक्ति गलां सैन्शील्ता दियां करदे हन पर प्रगटाओं दे विरोधता हन असेन शीलता कारण ही नमे तरम जनम दे हन ते हर तरम विच नमे फिरकेते संपर्दामा चल पेंदिया हन सारे तरम अपने शर्दालवानू जोड देते उनानू दुझे तरमा दे विरोध विच खड़ा कर दे हन जथे बंदियां संस्थामा पार्टियां सबामा यूनियना तड़े बंदियां आद विरोध दी पावना बिना उसरी नी सक दियां हर तरम बदीनू खटम करदा करदा आप बदीदा रूपतार लंदे इवी इनकलाब ले उन्वाले अगले इनकलाब देवरुदी हो निबढ़ दे हनु जात पात वी असेंट शेलता उत्ते उस्री हुई है सब परकार्दी परवारिक ते आर्थिक खेत्रा विच पसर रही असेंट शेलता सब इस बंदानों विगाडंदा यतन कर रही है जिनना कोई व्यक्ति वदेरे तार्मेक जान देश पगत जान तनवान जान शक्ति शाली हुंद है उनना ही वदेरे असेंट शील हुंदा जान दै इन निश्चे नल नहीं किया जा सकता कि की सारे महापुर्ष सही अर्था मिच महापुर्ष सन जांसी अपने स्वार्थ लेयो नानू इनने वड़े महापुर्ष बढा लिया है जे बच्चेयानू बच्पन विच्ची महापुर्षा बारे ना दस्या जाए तो बड़े हो के ना माम पुर्शानू सदार्न व्यक्ती ही समझनगे बच्चियां दे मन्दी कोरी सलेट होते असी जो जो करदे जावांगे उसे दे संदर विचो पक पातू सारदे जावांगे उस संदर विच्चियो समर्थन ते विरोध करणगे जो दोना दी दिरिष्टी तंग करदित्ती जावाई तो विशाल अर्था मळा कुझ भी करण योग नहीं रन्दे हिंसा जुरम ते लड़ाई चगडियां दी जाग बच्चियांनू बच्पन विची लग दिये जी हो जैखे डोने ते संकलप ते आदर्ष बच्पन विच बच्चियांनू दित्ते जान्दे हन उहो जी आई वर्ताराओ बड़े होखी करते हन कई व्यक्तियां दा नाकोना दे मथे नणवी उच्चा हुंदा है उनानू मिलके ही कांत चंगा लगण लाग पैंदा है जाओनानू मिलके किसे उच्ची मारत नू छाड मारं दी रीज पैदा हुंदी है अजयी व्यक्तियांनू असी अपने जीवन विच्चों संत्रे दे बीजा वांग बार कड के सुटन बारे सोचन लाग पैंदिया पर सोच दियां के रब ने नू कुझ सोच के बिनाया हुएगा सैन शीलता दी काट सा डारा रोक दी है किसे सब्यता आजन सब्याचार दियां जेडियां समस्यामा हुं दियां हन वेक्ष्या गया के संसार्धी अनिक कां असंबव कार जानू सेन शीलता दी शक्ती नाल आम सदारन लोकाने संभव कर विखाया है वास्त विचोनान वेना कमादय संभव होन दा ज्यान नहीं सी उरा रोकन वले ज्यान तो मुक्त सन उनाने निशाने मित के जिंदगी नहीं जीवी उनाले जिंदगी अपने आप विच एक निशाना से जिंदगी दी खूबसूर्ती ही यही है के मनजिल वी असी आप मित देयां ते यात्रा वी असी आप ही करनी हुंदी है कई जीवन दा निशाना ता लब लेंदे हन परोना विच टुरंदी हिम्मत नहीं हुंदी उठीक राती हुन दे बावजूद किदरे नहीं पॉंच दे संपूरं ता दी तलाश वी सैन शक्ती दी काट विच ओप जदी है संपूरं पती संपूरं पत्नी संपूरं काराद सब सुपने हन संसार दी जीवन दी सुन्दरता इना दे अपूरन हुन विच ए प्यार कर कारियो सक्दे हन ते कर्देवी होई हन जिना विच दूजयनिया काटानू सैन दी सैज अमीरी हुन दी है इमें विद्वान हुन दे यो है जड़ा अपनिया ग्यानता प्रती सुचेत हुए जिसकोल अन्बवदी अमीरी हुए कुछ अन्बवजय हुन दे हां जड़े साडे नल वाप्रन उप्ते सानू पता लगदे हन। काल कारन नुकसान उठाकी सानू स्तीरज दा ग्यान हुन दे जिते तीरज नहीं सैन शिलता नहीं उथे डूंगे ते विशाल अन्बव नहीं हुन दे कोई व्यक्ति जिनना अपने शब्दां बोलांदा सचा चूठा हुंदे उनना यो चंगा माडा इतबारी जा बेतबारी हुंदे जिस व्यक्ति दा इतबार ना रहे उसनों सैन करना सहल नहीं हुंदा अजय व्यक्ति दे जयों दे जा मरे हून दा कोई फरक नहीं बनदा सैन शीलता तो कुरा व्यक्ति इतबारी नहीं बनदा सैन शीलता अनुशासन दे स्वैक का भूदी बुनियात है इना गुणा तो बिना कोई खेड नहीं खेड दे जा सकती कोई रिष्टा नहीं उसार्या जा सकता जे मनुख वेच सैन शीलता नहीं ता सुबाव की उस वेच गुसी होन गालां कड़न निंदा चुगली करन चूठे दोश लौन बहान नहीं लौन ते विरोध उसारंदी बिर्ती बलवान होईगी अजय व्यक्तियानों अकसर जीवन वेच अजया काम नहीं लबा हुंदा जिस नालोई क सुर्ख हो सकन इनानों परवानत काम लबदा नहीं ते जड़ा लबदा है वो परवान नहीं हुंदा व्यक्या गया के जदूं तक मनुख नूं उस दे मेचदा कामने लबदा, वो पठकदा रहन्द है जिस इस तरी नूं उदे मेचदा कारने लबदा, उस सजे खबे किसे नूं लबदी रहन्दी है अजय व्यक्तियां विच सैन्शील तादी काटदा कारणी है कि उना नू अपनी शक्ती वर्तल दा अवसर नहीं मलदा दुझे पासे किसाना वांग लकड़ हारे बड़े चुप चुपीते सैन्शील लोग हुंदे हैं वावा के वड़वड के उना दा सारा गुसा निकल जानदा है खिडारियां विच वी एक गुण हुंदे है इही सई अर्था मिच तार्मक व्यक्ति हुंदे हैं इनानू किसे तरम दी लोड नी हुंदी सो वो हर तरम नू इना दी लोड हुंदी है लम्मी उडीक उपरंत मिलनवले प्रेमियां दे जड़े पाव हुंदे हैं उही तरम दा सार हुंदे हैं उहीक दूजेली मरं दे जज़बे नाल जियोंदे हैं सेंट शील व्यक्ति दा मौत्स बंदी द्रिष्टी कुण बड़ा उसारू हुंदे असी सैंट शील हाँ जा नहीं ये साड़े मौत्स बंदी द्रिष्टी कुणा तो पता लगदे तरम प्रती द्रिष्टी कुण वी वास्त विच मौत नाल जुड़े आ हुए जे मौत ना हुंदी ता कोई तरम भी न हुंदा सारे तरमादी हूंद दा कारण मौत है करके जित्ता सी कि उनाने मर जाने। साड़ा स्मुच्चा जीवन मौत दी चूल द्वाले कुंद है। असेन शीलता एक परकार दा ग्यान है। किसे भी व्यक्ती को लेना ग्यान नहीं हुंदा कि ओ ग्यानता तो मुक्त हो जाए। सेन शीलता दी प्राप्ती, विशाल ग्यान लम्मी सोच ते डूंगे अनबव तो मगर हों दी है। इसे लिए बहुत कट लोकांच विखनों मिल दी है। इस सोच तो पार दी अवस्त है, निर्वान दी अवस्त है। केवल सोच दे रैन नाल, शंके ते परेशानिया उपच दी हैं। जड़े सोचन लग पेंदी हैं, उच्छाल नहीं मार सकते, जदोंके च्छाल मारे बिना ना कोई निगा रिश्ता हूँ उसर द है, ते ना ही कोई हंडन सार प्राप्ती हूं दी है। मां विच सेजी विखी जा सकदी है। सरदार नरंदर सिंह कपूर्दी पुस्तक अंतर चाता लेख है निकिया निकिया अंगला। जिन्दगी दी खेड लेई हर किसे कोड़ वकरे वकरे पत्ते हुन दे हन। रंगीन दुनिया किसे नू विर्सेच नहीं मिल दे। हर किसे ने अपनी दुनिया विच रंग आप पर नहीं हुन दे हन। जिन्दगी दी दौड़ वेच सदाली कोई नहीं हार दा। जो साधियां अक्खान दा साधी द्रिष्टी दा रंग हुन दे। उही साधी जिन्दगी दा रंग बन जन दे। जो कुझ असी वेखना चौनियां सानो ही कुझ वेखाई दे। अलजबरे वांग जिन्दगी दे वड़े वड़े स्वालां दे जुआब अक्सर बड़े निके निके हुन दे हन। कदम्पा में निके-निके हुन पर जे चल दे रहे ता विशाल दुनियावी छोटी परतीत हुन लग पएगी जे शौक वड़े हुन ता जग सौडा परतीत हुन लग पेंद है। इसे करके कहन दे हन के जिनने खुल दे जाओगे, उनने खिड दे जाओगे, फैल दे जाओगे निकिया निकिया बूंदा जे अंगिंत हो जानता सागर बन जान दे हन जे रेत देकिन के असंखा संख हो जानता विशाल मारूथल बन जान दे हन हर निक्की चीज़ वेच वड़ियां संबाबनावां छूपियां हुंदियां हन। जिवें हर बीज़ वेच एक विशाल जंगल लुक्या हुंदै। तो अडितन खाज आमदन किन्नी वी काट क्यों ना हुवे। तो अड़ा रुतबा जा ओदा किन्ना भी नीवां क्यों ना हुवे। तो अड़ा जीवन किन्या भी मुश्कला मेंच किर्या हुवे। दूजियां दा त्यान रखना अराम्ब करो। सूरज छुपन तो पहला तो अपने अंदर एक शक्ती मैसूस होईगी। जिसनो कोई तन खरीद नहीं सकता। जिसनो कोई चोर चुरा नहीं सकता। तान जा पैसा होना चंगी गल है। पैसे नल अनिक काँचीजां खरीदियां जा सकती है। पर जिन्दगी विच बहुत कोई जजया है जो पैसे नल नहीं खरीदियां जा सकता। पैसे नल सची दोस्ती नहीं खरीदिया सकती। पैसे नल स्वच सोचनी नहीं खरीदिया सकती। पैसे नल चंगी सेथ, परसन बिर्ती ते, उसारु द्रिष्टी कौन। मन्दिय मेरी, घ्यान्दा संगीत अंदरली शांतियाद नहीं खरीदे जासकते। जेडियां चीजां पैसे नल खरीदियां जासकते हन्, उन्हादी सुची लम्मीने। पैसे नल खरीदियां चीजां सढड़े उत्ते काबज हो जानें ह har किसे नू मेंगा काड़ पेज के सुपने विच ने बुलाया जा सकता किसे दे सुपने विच वस जान वास्ते वड़े वड़े वादयां दी लोडने निकिया निकिया सिफतां दी लोड है जेड़े आप पर सन होंदे हन उही दुझेयानों पर संता दी जाग लांदे हन खोश रहने लोकानों असी वदेरे चिर ते वदेरे वारी याद कर दे हन अजे लोकान दी वदेरे उडीक किते जन दी है मनुख पर सनो दो हुंदे जदों किसे उनू प्यार कर दे ते प्यार दी संबावना सानू जुवान रख दिये जदों के डर चिंता ते पैसानू बुड़ा कर देंदे हन जेडियां बिमारियां अमीरानों हुंदिया हन उगरिबानों नहीं हुंदिया एक कुदरत दा इनसाफ है जिंदगी कदे भी असे नहीं हुंदे दुख उन्ने नहीं हुंदे जिन्ने पर्तीत हुंदे हन दूजियां दे सोखवी उन्ने नहीं हुंदे जिन्ने विखाई देंदे हन कोई ये शिकायत नहीं कर सकता कि उसनों मेनत करंदा चंगा बनंदा अपना रा आप बनोंदा अवसर नहीं मिले स्वेरे स्वेरे पिठ दर्द दियां गल्लां करके स्वेर्दी बेजती ना करो सुमुची कुदरत तो अनूडी करे है पर अपनी स्वेर शुरू ही शिकायता नल कर दियो तो शाम की में गुजारोगी तो अडि स्वेर दस दीया कि तो अडि शाम की ओजे हुएगी स्वेरे सैर करन नाल दριष्टी कोंन उसारों नहीं हो जान्दा सैर करदेगा हन जिनांदा दरिष्टी कोंन उसारों होन्दा मेरे एक मित्तर हन उजदों वी स्वेरे सैर ले निकल दे हन तोंना दे कदमाच और नूखी लचक आजान ec वो उत्षा नलकिया कर दे हन, अज कई नमे बंदे मिलनगे, नमा सूरज मिलेगा, नमी स्वेर होएगी, अज दा सुबा असानू नहीं पता, अज कुझ चंगा चंगा वापरेगा उनाले सेर ले जाना एक होर जी गल है, मेरे एक होर जानू हन, पहतर सा पहला उनानू सेर दे, पहले ही दिन दसांदा नोटला प्यासी, उस दिन तो ही उनादी नजर चुकी होई है पिछले वी वर्यां वेच, उनानू होर वी बड़ा कुझ लब्या है, जी में 18,000 बटन लब्या हन, 15,000 मेखा लब्या हन, पर उनानू कोई चड़दा सूरज नहीं लब्या, फुलां दे रांग नहीं लब्या थल्ले वेख दे रहान कारण उनानू कदे ठेड़ा नी लगया, उकोदे डिगे नहीं, पर उनादी शक्सियत जई हो गई है, कि उनानू वेख के लोग बैजान दे हन, उस जिन्दगी दा केवल हनेरा पक वेख दी हन, चानना पक वेख नाओना उनादी सम्रथा तो बार हो क्या होएगा, फोल नू बनस्पती नू चानन नाल मोह है, इसे लिए फाल बूटे जिन्दगी दे चानने पक दा परती खन, पिछे जे मेरे कारदे वरांडे चिक बिल्ली एक कुगी उते चप्ट पई, ती उधी इक लात तोड़ गई, सारी रात मैं उस कुगी बरे चिंत करदा रहा, पर जदों स्वेर होई ता उस निक्य जे पंची ने अपनी इक लात नाली, अपने आपनू संबालना सिखले आसी, ती रोज वांग चेक रहासी, उस दी इस अदाते मेरा सारा परवार उसनू सलाम कहरे आसी, इपंची सानू महानता दार्थ समझा गया, पैरिस इक संगीत कार विच बैठा सा, जवाननी दी दहली जोते कदम रखरे इक मुट्यार वाईलन बजाउंदी उठी, ती अचानक उस दी वाईलन दी तार टुट गे, उकबराई ने, थिडकी ने, रुकी ने, चिजकी ने, उने राग बतल्ल्या, पर वाईलन बजाउंदी रह सुनन वले संगीत ही नई सन सुनरे, उस स्वय विश्वास्ता जल्वा विवेख रहे सन, उना दी अखांदे सामने जित दा जलूस लंग रहा सी, ए द्रिश पामेस दारंजी गल सी, पर ए महांता दा बाल उपदेश सी किसे दे कार ठहरे हँ हारा हुए असा, कार दी स्वानी ने कपड़ेयां दी पंड तो ती ते जिस रसी उते कपड़ें पाई, उरसी टुट गी, ते कपड़ेयांने मिटी लाग गई, उसने सारे कपड़े फिर पाणी चूकडे नचोडै ती का ते सुक्णे पादे ते, फिर उसने बिना गुशा कीतियां सारे कपड़े मुड़तोते। जिनाने कदे सर्दियां विच पांड कपड़ें दीतोती है। वो इसतरियां जान दिया हन कि सब कुछ सेना किनना कठेन है। वो इस त्री महांता विच चुपे सबर संतोग ती रचते सैन शीलता दे अर्थ समझा गई। बहुत अरसा पहला एक बास अड़े उते में दोमें लत्तां तू अपंग एक व्यक्ती वेख्या सी, जेडा पक्खियां वेच रहा सी। किसे ने उसनों वेख के विचारा क्या, पर उसने चमकीली आखा नालते डुल दे परो से नाल क्या सी, विचारा, मैं विचारा नहीं, मैं किस्मत वाला, क्योंके मेरे संपर्क विच केवल मेर बान मनुख ही आउं देहान, ओ मनुख नहीं सी, ओ स्वैपरो से दा चड़दा कॉलेज दे आपक वजों अपनी नौकरी दे मुढले सालांच मैंनो एक छोटे जय पर वड़े दिलवले शेर विच रेंद अवसर मिलया इसे शेर ने मेरी आखां विच सुपने लटकाई सन उथे रात वेले किसे दे बंसरी विजान दी अवाज आया कर दी सी उस बंसरी विच किसे कोयल दी रूवस दी सी रात दे सन्नाटे वेच्चु सवाज वेच्च उबल देयानू ठारन दी रवान्ना होच्चु क्यानू वापस लेऊन दी गवाचियानू लब लेऊन दी ताकत सी आस पास तो पुछन ते पता लगा कि बंसरी विजान वळा उस महले दा चौकिदार सी जदो महिने मगरों चौकिदार में नाव गुरौन आया ता उदे दर्शन करंदा सुपाग मिलिया उदे चेरे उते संतुष्टतादा सोज सी उदे विहार वे चिक निर्चल ते निर्मला मेरी सी उस तो पहला मैं कदे इना टिक्या होया मन नहीं सी वेखिया कुछ लोकां दे चेरे उते मैं रोशनी वेखी सी पर उदे चेरे उते नूर सी उसनू सारा मुहला प्यार करदा सी उस दा जादू पर बावी ना सी के असी शाम पैंदेयां ही रात उडिकन लग पैंदे सां उथे मैं चार वरे रहा ते उत्व आया नूँ भी पामें वी वरे हो गई हन परोदी बंसरी दी अवाज अपने चेती दी अंगलियां मेंच अजवी गूंजदी सुनाई दिन दिया कई लोग इन्ने अमीर हुन दे हन कि वो अपने निक्ये जे साजनाल भी किनना कमाल कर जान दे हन मेनू इन्ज लगदा जमी महराज कृष्चन ने उसनू अपनी बंसरी दित्ती होई सी कई वरी ए ख्याल भी आउन्दा के शायदो महराज कृष्चन ही सी जड़ी महान हुन दे हन उस सदारन साध मुरादे साउते सरल सुबादे मालक हुन दे हन सुक्रात निर्संदे सदारन मनुखदा उच्टम नमोना सी इसा मसीने सूली जई कोजी चीजनू पवित्तर बना देता के इस चिन दी अज संसार पर्च पूजा हुंदी है संसार विच जिन्नेवी महान व्यक्ती होई हन उना विच ये गल संजी है कि उना दे रा विच अंगेंट ओकडां सन पर उना दा अपने आप विच प्रोसा सी जिनन दा अपने आप विच प्रोसा हुंदै वो अपनिया असफल तावांदी टेरी उत्ते उच्चे होके खलो जान्दे हन तो उना नुदिसन वड़ा अंबर होर विच आल हो जान्दै उच अशावादी सन आशावादी उस व्यक्ती नुगेंदी हन जेडा आले द्वाले नुपर्मी नजरनाल वेह के अपने निगूने पन दे बावजूद अन्ताँ दे विश्वास्ता प्रगटावा करे ए प्रगटावा कुछ करन नाली होंदै सफल होंड़े जिनने ज्ञान दी सानू लोड है उनना ज्ञान साड़े सार्यां कोड है पर क्योंकि असी उस ज्ञान नू प्रेर ना ती अमल च नहीं लेओंदे इसले सानू ज्ञान दी काट मैसू सुन दी है काट ज्ञान दी नहीं, काट अमल दी है एक वारी बैंक वास्ते अफसरां दी परते ले इंट्रुवी हो रही सी एक उमीद्वार नू जदों उधियाँ परापतियाँ बारे पुच्छया गया तो उन्हें किया कि उन्हें कदे बेहमानी नहीं कीती कदे चाल नहीं कीता, कदे चूट नहीं बोलेब किसे नलचगडा नहीं कीता इंट्रुवीउ लेन वाले ने किया सानु एना दसों के तुसी की की नहीं कीता असी ये जानना चौनियां के तुसी कीता की की है एमें इक होर उमीदवार नू उस दिवाद दू योकता जाननली पुछे आ गया की तो आनू गोणा होंद है उत्तर मिले है मैनू नचना भी होंद है वडियां वडियां गल्लां सानू नेडियों पर बावत नहीं कर दियां जेडियां गल्लां सानू पर सन कर दियां हन उनां गल्लां बारे एक सरसेम्ती हुन दिये वाद विवाद सदा निगूनी आं गल्लां बारे हुन दिये हन जैसे निकिया निकिया अंगल्लां वलते आन देगे तब वड़ियां अंगल्लां आपे हल हो जान गिया संसार बहुत वड़ा है इस ती चिंता करन दी लोड नहीं लोड इस गल दी है कि असी अपनी चिंता करिये कि किस अड़े विच सुदार ते विकास वपर रही हैं कि नहीं किस अड़े कर दे आले दोले सफाई है कि नहीं संसार अपनी चिंता आप कर लेगा तुसी अपनी चिंता ही कर लो किसे ने पुछे है मैं की करा मैं सारे संसार नू बदल देना चाना उत्तर मिलिया अपने ही पिछे चुपया हुए, किसीने क्या मैं अजाद होना चाना, उत्तर मिलिया, अजादी एक परम है, जिम्मेवारी हकीकत है, जिनने जिम्मेवार हुन दे जाओगे, उनने अजाद ते खुशाल हुन दे जाओगे, संसार विच कोई कौम, कोई समाज, कोई व्यक्ति जिम्मेवार हुए, ते जिम्मेवार हुए, ते जिम्मेवार हुए, ते अजाद न हुए, जिम्मेवारी अजादी दा पहला नेम है, जीवन दी हर खेट नेमा जब जी हुए है, इना नेमा तो बिना उस खेट नू खेट या नहीं जा सकता, नेमा दा पलन करन वाली टीम अपनिया शर्तां ते जिन्दगी जीमांगा। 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 अपनिया शर्तां ते जीमांगा। अपनिया शर्तां अपनिया शर्तां ते जीमांगा। अपनिया शर्तां ते जीमांगा। अपनिया शर्तां ते जीमांगा। असी असीम ते अनंत प्यार दी तांग करदें हां पर पुल जान दें के प्यार प्रापत करण दी साधी समरता बड़ी सीमत हुन दी है असी सागर लई तांग दें पर साधी प्यासी के गणवी तो वद नहीं हुन दी असी चंगियां लेखतां दा परबावता ग्रेन कर देयां पर उसनू यतनते अमल विच नहीं टाल दे इही कारण है के जीवन दे ठीक रस्ते दा ज्यान हुंदेयां वे असी जान बुझ के कुराही पैजान देयां साडे कोल जीवन उदेशता हुंदे पर उस पश्ट नहीं हुंदे इसे करके असी वदेरे बार उदास हुंदेयां ते वदेरे बिमार पैंदेयां असी दूजियां दी नकल करके परसन होना चौन देयां पर पोल जानेयां कि नकल विच दोहराओ ही उपजद है परसन ता मौलिक ता विच उपजद है तो अडेवांग मैं भी बहुत सारे जए जवान लड़के लड़कियानू जान दा जिननने अपनी पड़ाई मुकान तो पल नहीं अपने माप्यां तो बारे होके आप हुद्रे पांडनाल व्या करवाले आसी उनानू पच्ताओं लेही जिन्दगी खुला वक्त दे रही है कोई प्लाट लेंड समें कपडे करिदन समें किसे कोर्स वेच दाखला लेंड लेही जान कुछ भी महत्तपुरन करन समे असी अपने माप्यां सबंदियां दोस्ता मित्रां दी सलाल लेंदे ने उना दे सुजाईरा उते चल देवियां पर अपने मर्जी दा व्या करन वेले असी किसे सला दी लोड नहीं समझ दे अजय अवस्ता वेच असी अपने हर काम वेच सहयोगी ते शुब चिंतकों वाले मापयांनू अपने विरोधी जन्दुष्मन समझन दा पुलेखा क्यों सेर्ज लेने हैं साड़े मापय साड़े सबंदी साड़े विरोधी नहीं बने हुंदे सोगों आसी उना दा विरोध कर रहे हुंदे हां हर काल पचतावे उपरामता ते निरास्तानू जनन्तिन्दे अथे शिकायता संगणिय हो जांदी हां बहुत कुझ हो जान दे बावजूद संसार चाजे बहुत कुझ करनवडा बाकी है जडासी करने संसार दी सब्तों तेज दोड़ते सब्तों उची छाल जे लाई जाने संसार दा सब्तों मधुर गेत जे गाया जाने विशव दी सब तो चंगी पोस्तक अजे लिखी जानी है संसार दे सब तो वदिया मकान जा इमारत दी उसारी अजे कीती जानी है दुनियां दा सब तो चंगा काम संसार विचों कोज खतम करन दा यतन अजे कीता जाना है मौके अथाहन निके बंदियां दे वड़े होन दे अवसर अमुखान इक वरीक व्यक्तिने अर्दास किती हे परमातमा इस निगर दे जान दे संसार दा सुधार करन ले किसी नूपे जो उत्तर मिलिया तो नूपे जिया तासी वड़े दिलानाल विशाल सोचानाल दे सुच्चे उदेशा दे निके निके कमा निके अनिके अंगलां विच वी महान वर्तारे बणंदी संभावना हुंदी है हर बूंद विच सुमुच्चे सागर्दा सुनेहा हुंद सरदार नरंदर सिंक पूर्दी पुस्तक अंतर चात दा लेख है मुक गई कुल पचान मानव जाती तो इलावा स्मुचे जीव जन्तू जगत विच माप्यां दू इक वारी विछडी संतान वापस नहीं परत दी इही कारण है के मनुख तो इलावा किसे होर नसल विज बेगानगी दा संकलप ऐसास जों पाव आदवी नहीं है बेगानगी दा ऐसास किसे नू अपणा बनाओं जां समझन दी इच्छा दे असःफल जां तिरो ठीज साबट हो जाननाल जागता है बेगानगी दा एसास किसे इकला के समे तरम जात गोत दा नहीं सुगों सुमुची मानव जाती दा संजाते संगना एसास है कुछ खोई जान दा पै, कुछ गुआज जान दा डार, किसे दे विच्छड जान दा दुख, किसे दे पराई हो जान दी जिनता अपने नारेन दा संताप, जैदाद, अधिकार, पद्वियात्तों वि छुन्ने जान दा संसा आध मनुखनों उदास्ते उप्राम करदे हैं ईःउप्रामता मनुखनों मेले वीच वि एकल्ला करदेंदी है जदों अजई उदासी जाओ पुरामता जाग पवेता मनुख विच बेगान गी विजोगे पन अजनभी पन उप्रेपन आदकारन उस्ता मन परदेसी हो निबड़दा है अजई स्थिती विच तियां विच्चों भी कुरलाट सुनाई दिया यात्रा तो मुडंते अपने कार विच किसे होर नू रेंदे आवेखना अपने मंगेतर दे किसे होर नल व्या होन बारे सुनना अपने पती दे किसे होर इस्त्री नल सबंदा बारे जानना किसे दी वफादारी दे चूठे होन बारे जाननना मनुख विच गुसे नफरत ते इकलता दे पापता जाग दे हन अपने जड़ूं पुटे जानवले या सास वी जाग दे हन बेगानगी दाय सास मनुख नू टेर चिरपल नहीं बुड़ा कर देंद है बेगानगी दाय सास वी सर्ज दे हन जिनानों असी अपना समझ दे हन ते जिना दे विकास वीच अपना समा तन यतन ते मेनत लाई हन दे है उन्ज तां पवित्तर प्रेम तों ही संसार प्रेम दी जाग लग दिय है पर जदों प्यार दी सैज सुबावक रिष्टे, जोर जबर्दस्ती दे रिष्टे बन जान, ता साड़े विच्छों अपने संपूरन ते परे होई होन दा असास लोप हो जान दे, ते जियोन दी इच्छा फिक्की पैंडा लग पैंदी है. कारो स्थानु नहीं कहन दे, जिथे असी खान दे पींदे जाग दे Україं, सो गोकारों था हन दे जिथे जहन अनलु में समझे आ जान दे, जिवे असी समझे जाना चौन दे है. अर्थात जिते साधी कदर हुन दी है, जिते साधा अपमान होंदा, कोई डार नहीं होंदा, पर जदों बेगाना पंजा, उपरापान कारंदर भी दाखल हो जाए, ता कारिक कचैरी वांग होने पड़ दा है, जिते साधी पेशी पेंदी है ते दुझे सारे साधीयां विरू दी गवाईयां होने बढ़ दे हान। इमें आसी अपने कार्च केर गय मैसूस कर दे हान। इसे करके केंदे हान के पेंड दा कोई बंदा पेंड वीच छुप नहीं सकता क्योंकि उसनु नफरत करन माला उसनु वेख रहा हुंदा है। देख के अग्गे लंग जान दा हुंदा है। दाना लडन दे मुकाबले अपने कर दे जियां रिष्टेदाना जानु आते से कर्मिया नाल लडना वदेरे मेंगाते दुखदाई हुंदा है। लड़ाई है जिस विच ना तुसी जित सकते हो ते ना दुझे तो अनु हारन दें दे हान। बाईबल वांग सारे तार्मिक ग्रन्थांच लिख्या हुया है कि अपने दुश्मन वी प्यार करो। पर जिस युग विचे ग्रत लिखे गए सान। उस युग विच दुश्मन दी पिशान करनी सोखी सी जदके जोके युग विच ता लोग केंदे सुनें गई हान। मैं तोड़ी दोस्ती तो अक गयां। दोस्ती दा वास्ता जे कुछ चेरले तुसी मेरे दुश्मन बन जाओ। पर आजकल विदेश चाना अपना देश चड़न ते चड़के उसनू पंड़न दा एक वसील है। जियों जियों जीवन विच उप्रामता वदेगी त्यों त्यों सारे रिष्टे बोजल हुंदे जानंगे। ते मजबूरियां विच वद्धा होएगा ते उप्रामता होर वदेगी। कोई समासी जदो मालक मकान जीवन विच क्रायदार नालों अपने आपनू वदेरे सफल समय दासी। पर हुन क्रायदार ते जागण तो पहल नाई मालक मकान उनू आखदा है। एक सौर प्या देना क्रायचों कट लेना। जोके युगविच लगपग सारे रिष्टे मालक मकान ते क्रायदार वाले हम दे जा रहे है। निंदा ते अपरवान गी कुडत्तन दे परमुक्स रोथ हन। जिमें इल उड़ दी बहुत उची है पर उदी नजर मरे हुए चुए उत्ते ही बेंदी है। इवें यह जोके युगविच उच्चियां पद्मियां आप उच्चे उब्रणले नहीं दूजियानू निमावखोंडले वर्तियां जा रहे है। हर हीले दूजियानालों निवेकला ते विशेश प्रापत होन दी लाल साधेन किसी हंडण सार सांज दी संबावना नहीं रही। निगवळे रिष्टेवी होन कोई तसल्ली नहीं दिन्दे। जिनानू असी अपना समय दियां उही साड़े उपरों लंगना चौंदी हैं। हर कोई सोच रहे हैं कि जे दूजाव मीदवार ना हुंदा तमे निव्त हो जाना सी। जे ओ ना हुंदा तमे किदरे दा किदरे पौन जाना सी। मानव जाती दे अव चेतन विच अपरात ते बेगानगी दियां पावनामांदा वासा है। मनुख वल्नों वर्जित फाल खाना पाप्पांदी कारण आतमांदा पर मातमातों निखड़ना। सरीर नू आतमातों इस्तरी नू पुरुष्टों मनुख नू कुदरतों वक करके वेकना बेगानगी दा एसास जगान वले वर्तारे हन। हर तर मीने बेगानगी दे एसास नू मनुखी चेतना विच डूंगा कीता है। जनम समय बच्चे दी मांदे गर विच्चों बाहरोना एक बड़ा दुखदाई ते चिर्स्थाय अनुभव है। जनम लेनू पुरंत बच्चे दा मांदे दुद नाणू विच्छोडे जाना उस दी उप्राम ताते पटकंचो वादा करदा है। परिवार विच्च दुझे बच्चे दी आमद उस विच्च साड़े ती इर्खा दे पावज गौंदी है। ए साड़ा ती इर्खा उस दे सुबा विच्च सदीवी तब्दीली लेओंदे हन। ते उस विच्च बेपर उसकी दावातवरन सिर्ज दे। मनुखी किर्थ ने समाज दिव सारी कीती है। जदो किर्थ साड़ी सी रिस्ते सरलते से देसन वंड सामेसी। उदो सबंद बेगानगी वाली नहीं सन। पर जोके युग विच्च किर्थी नूस दी किर्थ दे फाल नलो निखेड दित्ते जानकारन। किर्थी दा अपनी किर्थ नलस बंद नफरत वड़ा हो गया है। उसन। अपनी किर्थ विच्चो तसली नी मिल दी, थकावड ते उपरामता मिल दी है। निजजी मुनाफे ने ते कामदी वंड ने सांजी किर्थ दा संकलप विगाड़ देता है। जियों जियों मनुखदियां लोड़ां वद्धियां गया हैं, त्यों त्यों उस समाजिक बंदनानों सविकार करदा गया है, लोड़ां ते अच्छामा ने ही मनुखदा गुलाम बनाया है, समाजदा विरोध करनवाले कभी जन लेखक वी असल विच वदेरे लोड़ां ते इच्छामा दी पूर्ती लई तांगवान हुन दे हन। निजी मुनाफे ने निजी किर्थ ते निजी जैदाद दे संकल्प उसार के गुलामदारी दा योग ते जमाती वंडांदा दौर दौरा अरंब कीता है। इच्छामा दे प्राप्तियां विचले वद्दे पाड़े ने मनुक नू उपराम उदास दे मयूस कीता है। पर मातमा ते स्वर्ग तो विच्ड़े होन दा एसास मद काल विच मनुक नू ज्यान करम ते पगती राही। वापस मुडन ते मुड सभी कारे जान दी तरवास दिन दा सी। पर जोके मनुक नू ये यकेन ही नी हो गया, हो गया के हुन रब नहीं बोड़ेगा, सो गो नू रब दी होन भी छलावा परतीत होन लग पही है। जदों किसे कसान दी फसलते गड़े पैरे होन उस समे पाना मनना सोखा नहीं होन दा। पा दूजियां तो अग्ये लंग जानली पड़ाई, वपार, ओदे, जय दाद, खेड़ा, आदे, खेतर विच मनुक ने दूजियां आल विरोध वड़े रिष्टे उसार लाई हन, ते निरंतर मुकाबले वड़ी स्थिती विच जियोंदे रेनां दुखदाई होन दा जा इच्छा ते प्राप्ती विच कार वित्वद जानकार हन, जिड़े सफल भी हो रही हन, उवी उपराम हन, कीमतां विच वड़ा सब परकार दे रिष्टेयां ते सबंदा नू रुखा ते ठंडा कर रही है, मनुक ते समाजिक दूजिय नू कट रही हन, मनुक दी सोच ते बारली स्थिती विच विरोध है, सो बेगानगी ने हर हालत विच वपरना है, प्यार दे खेतर विच जिससे साथ लेई पहला व्यक्ती तडपद है, फिर उसे तो चुटकारा प्रापत करन लेई लुच दै, जिवें गडियां ने यातरां दा मुहांदरा बदल देता है, उमी काल ने प्यार दी तासीर बदल देती है, उन रिष्टे जिस रफ्तार नल उस्सर देहन, उस नलुई तेज रफ्तार नल टुट देहन, उन व्यादे मुकाबले तलाक लेंडी वदेरे उत्षा विखाया जान दे, उन माप्यां विच हिम्मत नहीं के व्या उपरनत अपने मजबूरी वस केता जन्दै, हुन मनुखनू खान पीन दे समय अपने मनुखोन दाय सास हुन्दै, जदोंके कम कर दियां, वो अपने आपने आपनू पशुजा मशीनी समय दै, ए हैरानी वाली गल नहीं के खान पीन आद, पशुआ वाली कमा विचो नू अपने की किर्ट कर दियां, अपने आपनू पशुजा मय दै, वेगान की वाली किर्ट मनुखनू स्रीर तू अग्य सोचन ही नहीं दिन्दे, तान प्रापती ली अन्नी दोड़, ना मनुखनू जीन दिन्दे ना युनू मरं दिन्दे, इसे करके आतमकात मरंदा, हर्मन प्यारा बनदा जा रहे है। मनुख ही दिमाग उते हावी हो गई है। अपने बेगाने होन दे ऐसास विच्चों दे दूजियां वलो ते आगे जान दे डर विच्चों ही जै दाद दा मो जागदा है। जदो साड़ी मनुखां विच्चों दिल्चस्पी काट जान दिया तासी वस्तां विच्चों तसली पाल दिया। जदो साड़ी जजबे ठंडे प्याजान दियां तासी जमा तक्सीमा विच्च रुज जान दिया। बेगानगी दे ऐसास कारण दुज जयान दियां काटां सैन दिया मीरी दा लोप होना सुबावक है। उनसी संसार दा पला सोचन दी था अपना टोल वजान च मगना। साड़े सारे अंदर एक काल पसर गई है। उनता जीवन विच काल इन्नी वद गई है के लाडे सेरा भी चल देयां चल देयां बन दे है। अजोक के मनुख दी हॉम में भी सुंगडी हुई है। उदब कुछ भी खुला खलासा नहीं उजिन्दगी वाल दर्वाजा टोगे बैठा हुय है। उन्ज ता इश्क दी खेड लापरवाई नल नहीं खेड़ी जा सकदी पर इस केतर विच वापर रही लापरवाई मनुख नू पावक पकों गरी भी नहीं कंगाल वी कर रही है। बेगान गी दाय साज साधे करां वीच साधे रिष्टियां वीच साधे बोल बुलारे ते साधे समुच्चे विहार वीच परवेशकार जानकारन साधे वीच कोई वी रिष्टाउ सारंदी संभावना सुंगड़ दी जा रही है। जदों तक मनुख नुँ अपने अदूरे पंदी सोजी ना हुवी उदों तक मनुख वेच ना ग्यान प्राप्ती दी अच्छा जाग दी है ना दुझया प्रती सतकार उपुझदा है। वेख्या गया कि किसे नुँ जो कुझ वी मिलदा है ओधी योगता समरथा नालों सदा वदेरी हन्दा है। पर असी निरंतर मुकाबले दी स्थेती वेच विचरन कारण जेओं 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 उपर उठ देयां तेओं तेओं वदेरे उपुराम हुन दे जान्देया। जेवें मिर्गी दे मरीज संजोग मिलण ते विव्या तो डर्दे रन्दे हन् उमी असी बेगानगी दे ऐसास कारण अपणियां सफल तामा तों आतम विश्वास प्रापत करण दी थां तड़े बंदियां पालन कारण अपणियां योगता दे वदेरे परमान देन लग प कि बेगानगी दे संताप तो बचन दा कोई टांग रहा है निरसंदे स्थिती बड़ी चिंता जनकते कठेने क्योंके बेगानगी दा वाता वर नित दिन संग्णा हंदा जारे है साडे सारे अंदर एक होर मनुक हाजर है जड़ा साडे नल नराज है पर मनुक दुख हते अपने काम विच जुट जान नाल ते अपने आप प्रती सुहिर्द ते इमानदार होन नाल सी बेगानगी दे सासनों मोडा दे सकते है सानू याद रखना चाहिदा है कि मनुक नलू मनुक ता वड़ी है ते साडे कार नलू संसार वड़ा है कधी-कधी कुछ गुण गुण दौना वी बेगान ने पन्दा इलाज होने बड़ दा है तो हड़ी है साढे विच जिंदगी दा प्रोसा होना चाहिदा है वेख्या गया है कि जहुज जह साद्य विचार हुंदे हन उह जी साढ़ी सरीरक स्थेती होने बड़ दिये है प्यार करना थे किसे दे प्यार थे योग होना, सूरजनु दुआ पासियां तो मैसूस करन वांग होन्द है। कोई वी संकट मानव जाती दे वी कास नू ना रोक सक्या ना कदे रोक सकेगा। जदों मनुख दी अवाज बेगान गी दी ठकावट तो मुक्त हुएगी। जदों ओदे बोलनां विच्चों जिन्दगी दा प्रोसा गुंजेगा। जदों उदे विहार विच्चों जीवन दी तांग लिश्का मारेगी, जदों उदी नजर अपने कार्दे बनेरियां तो पार धूर तक वेखन दे समरत्थ होएगी, उदों उआप लम्मी यात्राते निकलेगा, दू ज्यानु रावी विखाएगा, ते टुरंदी हिम्मत वि देगा, उदों उसती तक्णी वेच अन बज्जी खुल होएगी, उदे विचारां वेच नमे विचारां दे अउनलेई थां होएगी, ते उसते हत आप मोहरे अर दास वेच जदों जुडन गे, ता उसते शांत बुल्लां वेच वाज आएगी, रब जी मैनू अंदरों सु जिन्दगी दे मेलें दा वर्दान देओ, तान वाज